हेलो स्टूडेंट्स, हमारे यूट्यूब चैनल ARASTU EDUCATION में आपका फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम कक्षा आठवीं के ऐटग्रेडअभ्यास पुस्तिका से सामाजिक विज्ञान विषय के अध्याय एक संसाधन एवं विकास पुस्तक के अध्याय एक से संसाधन के प्रश्नोत्तर को हल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न क्रमांक एक है, संसाधन की परिभाषा लिखिए। इसका उत्तर है, प्रत्येक वस्तु जिसका उपयोग आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया जा सकता है वह संसाधन है। आगे देखेंगे प्रश्न क्रमांक दो, पेटेंट किसे कहते हैं? इसका उत्तर लिखिए, किसी विचार अथवा आविष्कार पर एकमात्र अधिकार को ही पेटेंट कहते हैं। प्रश्न क्रमांक तीन है, संसाधन कितने प्रकार के होते हैं? उदाहरण सहित लिखिए। इसका उत्तर है, संसाधन के तीन प्रकार होते हैं। पहला, प्राकृतिक संसाधन, इसके अंतर्गत लिखेंगे जैसे जल, मृदा और खनिज आदि। दूसरा, मानव निर्मित संसाधन जैसे लोहा, प्रौद्योगिकी इत्यादि। और तीसरा, मानव संसाधन, इसमें मानव इत्यादि। प्रश्न क्रमांक चार है, नवीकरणीय एवं अनवीकरणीय संसाधन में कोई तीन अंतर लिखिए। इसके उत्तर में लिखेंगे, एक कॉलम में नवीकरणीय और दूसरे कॉलम में अनवीकरणीय लिखेंगे। नवीकरणीय के अंतर्गत फर्स्ट पॉइंट है, ये शीघ्रता से पुनः पूरित हो जाते हैं। यहाँ लिखेंगे पहला पॉइंट, पुनः पूरित होने पर हजार वर्ष लगते हैं। दूसरा पॉइंट है, इनका भंडार असीमित है जबकि इनका भंडार सीमित है। तीसरा पॉइंट है, इन मानवीय क्रियाओं का प्रभाव, इन पर मानवीय क्रियाओं का प्रभाव नहीं होता है, जबकि अनवीकरणीय संसाधनों में मानवीय क्रियाओं का प्रभाव होता है। आगे देखेंगे प्रश्न क्रमांक पाँच, नीचे दिए गए विभिन्न संसाधनों के उदाहरणों को तालिका में लिखिए। यहाँ संसाधन दिए हैं, लोह अयस्क, मनोरम दृश्य, कृषि भूमि, कोयला, लोकगीत, दादी माँ के घरेलू नुस्खे। इन्हें हमें इस तालिका में भरना है। तालिका में एक तरफ वाणिज्यिक मूल्य है और दूसरी तरफ वाणिज्यिक मूल्य नहीं है। इन संसाधनों को इनमें भरना है।
वाणिज्यिक मूल्य में लिखेंगे लौह अयस्क, कृषि भूमि, कोयला। वाणिज्यिक मूल्य नहीं है इसके अंतर्गत मनोरम दृश्य, लोकगीत, दादी माँ के घरेलू नुस्खे। वाणिज्यिक मूल्य का अर्थ होता है व्यापारिक मूल्य। प्रश्न क्रमांक छह देखिए, पृथ्वी पर प्राकृतिक संसाधनों का वितरण असमान क्यों है? इसका उत्तर लिखिए, प्राकृतिक संसाधनों का वितरण भूभाग, जलवायु, ऊंचाई जैसे अनेक भौतिक कारकों पर निर्भर करता है। पृथ्वी में इन कारकों में विभिन्नता होने के कारण संसाधनों का वितरण असमान है। आगे देखेंगे प्रश्न क्रमांक सात, कोई पांच मानव निर्मित संसाधनों के नाम लिखिए। इसका उत्तर है, मानव निर्मित संसाधन है पहला कंप्यूटर, दूसरा इमारतें, तीसरा सड़कें, चौथा रेलवे, पांचवा कार इत्यादि मानव निर्मित साधन है, संसाधन हैं। आगे देखेंगे प्रश्न क्रमांक आठ, मानव संसाधन से क्या तात्पर्य है? इसे किस प्रकार मूल्यवान बनाया जा सकता है? इसका उत्तर लिखिए, मानव संसाधन का तात्पर्य लोगों की संख्या और योग्यता मानसिक तथा शारीरिक से है। शिक्षा और स्वास्थ्य के द्वारा इसे अधिक मूल्यवान बनाया जा सकता है। आगे देखेंगे प्रश्न क्रमांक नौ, संसाधनों को हम किस प्रकार संरक्षित कर सकते हैं? कोई चार उपाय लिखिए। इसके उत्तर में लिखिए, निम्नलिखित प्रकार से हम संसाधनों को संरक्षित कर सकते हैं। पहला, संसाधनों के पुनः चक्रण द्वारा। दूसरा, प्रत्येक व्यक्ति द्वारा संसाधनों का उपयोग आवश्यकता अनुसार करके। तीसरा, संसाधनों को पुनः उपयोग करके। चौथा, संसाधनों का सतर्कता पूर्वक उपयोग करके। आगे देखिए प्रश्न क्रमांक दस, सतत पोषणीय विकास के चार सिद्धांत लिखिए। इसका उत्तर है, पहला, जीवन के सभी रूपों का आदर और देखभाल। दूसरा, मानव जीवन की गुणवत्ता बढ़ा बढ़ाना। तीसरा, पृथ्वी की जीवन शक्ति और विविधता का संरक्षण करना। चौथा, प्राकृतिक संसाधनों के ह्रास को कम से कम करना इत्यादि।
सतत पोषी विकास के सिद्धांत हैं। तो बच्चों, इस प्रकार आपका अध्याय एक यहाँ कंप्लीट होता है। वीडियो यदि पसंद आया हो तो एक लाइक कर दें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.